Ms Powerpoint में नेक्स्ट हम देख रहे हैं डिज़ाइन टैब के बारे में। ऑफिस 21 हम पढ़ रहे हैं, Powerpoint के नेक्स्ट मेनू के बारे में हम जानकारी ले रहे हैं जो है Design Menu. इससे पहले file, home, insert, draw menu हम देख चुके हैं, आपने सारे वीडियो अच्छे से देख लिए होंगे। अब हम देख रहे हैं Design Menu. Design Menu यानी जो भी हम थीम अप्लाई करना चाहते हैं, बैक साइड में एक Presentation बनाने के लिए एक अच्छा सा इफेक्टिव लुक देना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें Design Menu को अच्छे से समझना ज़रूरी है। तो आइए जानते हैं Design Menu के बारे में। देखिए, हमारे पास एक Presentation बना हुआ है। इस Presentation में हमने सब कुछ कंटेंट जो लेना था हमने ले लिया। उसके अलावा हमें इसमें कुछ बैक साइड में थीम लेनी है। तो थीम लेने के लिए हमें Design Menu में जाना है और यहाँ पे देखिए दो आपको ग्रुप दे रखे हैं। एक तो थीम का ग्रुप है और इसी के पास में वेरिएंट्स के ग्रुप है। वेरिएंट्स और थीम क्या होते हैं वो भी हम समझाते हैं। सबसे पहले हम थीम अप्लाई करते हैं क्योंकि बैक साइड में हमें अभी वाइट बैकग्राउंड दिखाई दे रहा है। हम चाहते हैं कि इसमें बैकग्राउंड कुछ अट्रैक्टिव लगे या कोई ऐसा इफेक्ट हम लेना चाहते हैं जो थोड़ा सा हमारे Presentation को बेस्ट लुक दे सके। तो उसके लिए यहाँ पे बहुत सारे थीम है। आप इस थीम को ओपन करके देखेंगे तो कई सारे थीम आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। जिस तरह का थीम आप अप्लाई करना चाहते हैं आप खाली क्लिक करिए, वो थीम अप्लाई हो जाएगा। कोई भी थीम पे लेंगे तो देखिए इस तरह से थीम आ गई। तो कोई भी थीम हम लेना चाहते हैं तो इस तरह से हम थीम पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे बने बनाए थीम बहुत सारे दे रखे हैं, आप कोई भी थीम यहाँ से लेके और उसको अप्लाई कर दीजिए। अपनी उन स्लाइड्स पे आपको वो थीम दिखाई देगी। देखिए यहाँ पे हमने जितनी भी स्लाइड ले रखी है सभी पे आपको ये थीम दिखाई दे रही है। इसके अलावा वेरिएंट्स है। वेरिएंट्स क्या होता है? देखिए वेरिएंट्स में आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे अगर हमें यहाँ पे कलर चेंज करना है तो देखिए कलर हमने ये लिया तो ये कलर चेंज हो गया। ये देखिए सब पे ये कलर चेंज हो गया। आप कलर ये चाहते हैं तो ये कलर चेंज हो गया, ये कलर चाहते हैं तो ये कलर, थोड़ा सा कलर का इफेक्ट इसमें दिया गया है वो आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दे रखा अंदर कलर, तो ये कलर हमें बाहर जो मिले वो तो हमने ले लिए, लेकिन हमें कुछ इससे डिफरेंट कलर कोई चाहिए, ये कलर हमें नहीं रखना है, तो यहाँ से कलर को चेंज भी किया जा सकता है। जो कलर आप यहाँ से लेंगे वो कलर यहाँ पे चेंज हो जाएगा। जैसे हमें ये कलर अच्छा लग रहा है तो हमने ये कलर लिया तो सब पे वो कलर आ गया। इस तरह से कलर चेंज किया जा सकता है वेरिएंट्स में। फॉन्ट है, अगर आप कोई फॉन्ट भी चेंज करना चाहें तो यहाँ पे फॉन्ट का ऑप्शन भी दे रखा है, फॉन्ट कोई दूसरा भी लेना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा बैकग्राउंड स्टाइल है। बैकग्राउंड स्टाइल, ये बैकग्राउंड स्टाइल देखिए थोड़ा डार्क किया हमें लेना है तो ये हमने ये लिया तो कोई भी बैकग्राउंड स्टाइल यहाँ पे चेंज हो जाएगा। अगर डार्क मोड में लेना है तो ये डार्क मोड में हो जाएगा। देखिए डार्क मोड में होगा। यहाँ पे हम चेंज करना चाहें वापस बैकग्राउंड स्टाइल में हमने ये नॉर्मल लिया, ये नॉर्मल वापस बन गया। इसके अलावा यहाँ पे दे रखा है आपको बैकग्राउंड स्टाइल में आपको फॉर्मेट बैकग्राउंड का ऑप्शन जो आपको यहाँ पे भी मिलेगा और यहाँ पे बाहर में भी आपको बैकग्राउंड दे रखा है।
बैकग्राउंड का मतलब ये होता है कि पीछे बैक साइड में हमें बैकग्राउंड तो चाहिए। हमने थीम और वेरिएंट्स देखे जो सभी पे अप्लाई एक साथ हो रहे हैं। हमने जो भी थीम लेना चाहा तो सभी पे वो एक जैसी आ रही है। कलर इफेक्ट लेना चाहा वो सभी पे एक जैसा आ रहा है। हम चाहते हैं कि कुछ चेंजेस स्लाइड्स पे हम चेंज करना चाहें। जैसे हमने स्लाइड टू पे अगर देखना चाहें तो हमें कलर चेंज करना है तो फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाके कर सकते हैं। यहाँ पे आपको फॉर्मेट बैकग्राउंड के बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे जिसमें सॉलिड फील है, ग्रेडियंट फील है, पिक्चर एंड टेक्सचर्स हैं, पैटर्न है। अलग अलग पे आप अलग अलग भी चाहें तो भी हो सकता है। जैसे हम सॉलिड फील्ड में चाहते हैं, सॉलिड फील्ड में मुझे कलर यहाँ से चेंज करना हो तो कलर कौन सा लेना है, भाई ये वाला कलर लेना है। और कलर की ट्रांसपेरेंसी आप सेट कर सकते हैं, आपको लाइट या डार्क कितना बनाना है, कैसा बनाना है वो आप ले सकते हैं। अगर हम रीसेट करेंगे तो वापस रीसेट कर देगा, अप्लाई टू ऑल करेंगे तो यही कलर आपको सभी पे दे देगा, लेकिन हम सब पे नहीं चाहते, खाली इसी स्लाइड पे चाहते हैं, स्लाइड नंबर टू पे। और इसको हम क्या करते हैं, क्लोज कर देते हैं। देखिए ये उसी पे अप्लाई रहा, लेकिन नेक्स्ट वाली स्लाइड पे नहीं गया। अप्लाई टू ऑल करते ही सब पे अप्लाई हो जाएगा, लेकिन हमें अप्लाई नहीं करना है सब पे, हमें तो सिर्फ इसी स्लाइड के लिए रखना है। नेक्स्ट स्लाइड पे भी हम चाहते हैं कि कुछ इफेक्ट इसमें चेंज करें तो फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाके आप और भी ले सकते हैं, जैसे ग्रेडियंट फील है। ग्रेडियंट फील में यहाँ पे आपको ग्रेडियंट कैसा देना है, जैसे हमें ये कलर स्केल लेना है और इसमें हमें लाइनर नहीं लेना है, हमें रेडियल लेना है। रेडियल ले लिया हमने। डायरेक्शन कैसा चाहिए, डायरेक्शन हमें ऐसा चाहिए। और इनके कलर इफेक्ट भी चेंज करना है। कलर कौन सा लेना है, यहाँ से कलर ऑप्शन दे रखा है, कलर आप ले लेते हैं अपने हिसाब से, जो भी कलर लेना है। जैसे ये कलर लिया, ये कलर इफेक्ट आ गया। और भी कलर जैसे जो आपको अट्रैक्ट करें, आप जो इफेक्ट लेना चाहते हैं वो Presentation आपका किस तरह से, देखिए ये हमारे पास इस तरह से बन गया। और ये ग्रेडियंट स्टॉप्स हैं, आप थोड़ा सा कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। इसके अलावा उसकी पोजीशन वगैरह भी दे सकते हैं, पोजीशन कितनी रखनी है, कैसी रखनी है, ट्रांसपेरेंसी कितनी लेनी है, ट्रांसपेरेंसी हम सेट कर सकते हैं। भाई थोड़ा सा लाइट होगा तो बेटर लगेगा, तो यहाँ से हम ट्रांसपेरेंसी सेट कर सकते हैं। ब्राइटनेस कितनी रखनी है, ब्राइटनेस अपन कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, आप इसमें अप्लाई करिए। उसके बाद इसको खाली क्लोज करेंगे। अगर हमने अप्लाई टू ऑल और रीसेट कर दिया तो रीसेट हो जाएगा, यानी वो पहले जैसा बना देगा, और अप्लाई टू ऑल करेंगे तो ये चीज़ सब पे अप्लाई हो जाएगी, लेकिन हमें सब पे नहीं, इसी पे लेना है। क्लोज कर दो, ये देखिए यहीं पे अप्लाई हुआ। तो ये इफेक्ट और ये इफेक्ट हमने दोनों स्लाइड पे अलग अलग ले लिया है। इसी तरह से आगे भी हम इफेक्ट चेंज कर सकते हैं। हमें कोई इफेक्ट दूसरा चाहिए तो पिक्चर या टेक्सचर को यूज़ कर सकते हैं। देखिए एक टेक्सचर यहाँ पे पीछे बैक साइड में लगा हुआ दिख रहा है। आप चाहते हैं कोई टेक्सचर हम दूसरा करें तो यहाँ से टेक्सचर हम दूसरा भी ले सकते हैं। हमने टेक्सचर ले लिया ये, तो टेक्सचर चेंज हो गया। इसके अलावा अगर हम चाहें तो पिक्चर सोर्स में आप कोई पिक्चर लेना चाहिए तो टेक्सचर यहाँ पे दिए गए, लेकिन पिक्चर तो आपको बैक साइड में लगानी है तो इंसर्ट करेंगे। कौन सी बैक साइड से इमेज लेना चाहते हैं, आपके पीसी में है तो वहाँ से ले लीजिए। स्टॉक इमेजेस से लेना चाहें स्टॉक इमेजेस ले लीजिए, वहाँ से आप ऑनलाइन सर्च भी कर सकते हैं, ऑनलाइन पिक्चर्स भी ले रखी है और आइकन के रूप में भी देना है तो आइकन रूप में भी दे सकते हैं। जैसे हम फ्रॉम अ फाइल करते हैं, यहाँ से हम कोई बैक साइड में कोई पिक्चर लेना चाहते हैं तो यहाँ से हम बैक साइड में एक पिक्चर ले लेते हैं। ये देखिए बैक साइड में एक पिक्चर आ गई। तो आप पिक्चर और टेक्सचर दोनों को अप्लाई कर सकते हैं अपने हिसाब से जैसा सेट करना है, और इसकी ट्रांसपेरेंसी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा। जैसे पिक्चर हमें एज ए वाटरमार्क के रूप में रखनी तो उसका आप बैकग्राउंड जो है वो लाइट कर दीजिए, तो इस तरह से पिक्चर इफेक्ट दिखेगा पीछे। और यहाँ से हम इसको खाली क्लोज करेंगे तो इसी पे अप्लाई होगा। फिर नेक्स्ट स्लाइड में भी आप चाहें कि मुझे इसमें भी कोई इफेक्ट देना है तो आपको पैटर्न भी दे रखे हैं, आप अलग तरह के पैटर्न भी लेना चाहें तो यहाँ से पैटर्न भी ले सकते हैं। पैटर्न का भी कलर वगैरह आप चेंज करना चाहें तो फॉरग्राउंड कलर और बैकग्राउंड कलर दोनों दे रखा है, आप चेंज भी करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा देखिए कोई भी हमने यहाँ पे इफेक्ट जो लिए हैं, जैसे हमारे पास ये जो इफेक्ट दे रखा है, हम इसका ग्राफिकल लुक चेंज करना चाहते हैं, जैसे इसका ग्राफिक लुक कौन सा होगा, तो यहाँ से आपका हाइड बैकग्राउंड ग्राफिक वाला ऑप्शन अगर हम टिक कर देते हैं तो ये जो ग्राफिक था ये वाला जो एक अलग से आपको दिखाई दे रहा था, हर एक थीम में अलग अलग ग्राफिक स्टाइल होती है, ग्राफिक बैकग्राउंड होता है, तो आप अपने हिसाब से उसको चेंज भी कर सकते हैं। हमने हाइड किया तो हाइड हो गया, देखिए यहाँ हाइड हो गया। वही चीज़ें अगर अप्लाई टू ऑल करेंगे तो सब पे हो जाएगा और क्लोज करेंगे तो केवल यहीं से हटेगा, बाकी किसी में से नहीं हटा। आप चाहते हैं कि भाई टाइटल वाली जो मेरी स्लाइड है उस पर कोई थीम नहीं आए, किसी तरह का कोई स्टाइल नहीं आए तो वो नहीं आएगा, बाकी वाली स्लाइड पे आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से हम थीम चेंज कर सकते हैं, अलग अलग तरह के थीम भी दे रखे हैं। फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाके हम अलग अलग स्लाइड पे अलग अलग तरह के थीम तो लेंगे हम एक ही, लेकिन उसमें भी हम कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाके कर सकते हैं। फिर एक और ऑप्शन दे रखा है स्लाइड साइज। देखिए स्लाइड साइज का मतलब है यहाँ पे अभी वाइड स्क्रीन है सिक्सटीन इस टू नाइन, लेकिन हम चाहते हैं इसको स्टैंडर्ड में लें तो स्टैंडर्ड में भी ले सकते हैं, जिसको हम नॉर्मली पोर्ट्रेट भी कह सकते हैं, लेकिन पोर्ट्रेट जनरली इसमें एम एस PowerPoint में यूज़ कम लिया जाता है क्योंकि वो थोड़ा शिंक सा दिखता है, क्योंकि हमेशा इसमें वाइड स्क्रीन यानी लैंडस्केप ही ज़्यादा रहता है। इसमें भी आप इंश्योर फिट और मैक्सिमाइज कर सकते हैं। इंश्योर फिट यानी इस तरह से आपको दिखाई देगा, मैक्सिमाइज फिट मतलब इस तरह से दिखाई देगा। You are scaling to a new slide size, would you like to maximise the size of your content और scale it down to ensure it will fit on the new slide. अगर आप चाहते भी मैं इंश्योर लूँ तो इंश्योर लेके इंश्योर फिट कर दीजिएगा, आप चाहे मैक्सिमाइज लूँ तो मैक्सिमाइज ले लीजिएगा। जैसे हमने इंश्योर फिट लिया और इंश्योर फिट पर हमने क्लिक कर दिया तो देखिए कुछ इंश्योर फिट में कुछ इस तरह से दिखेगा। तो लुक इसका जो है हमेशा वाइड स्क्रीन में ही आता है, इसमें थोड़ा सा आपको इस तरह से दिखाई देगा। ये हमने वाइड स्क्रीन लिया, वापस वाइड स्क्रीन में सेट हो गया। तो इस तरह से हम अपने स्लाइड पे अलग अलग तरह के थीम चाहते हैं, अलग अलग तरह का इफेक्ट चाहते हैं, अलग अलग तरह की पिक्चर ऑप्शन या टेक्सचर भी हम यूज़ करना चाहते हैं, स्लाइड का ओरिएंटेशन चेंज करना चाहते हैं, तो वो सारी चीज़ हम कर सकते हैं डिज़ाइन टैब में।
तो ये था हमारा कंप्लीट डिज़ाइन टैब, जिसमें हमने बहुत सारे ऑप्शंस इसमें देखे हैं जो Powerpoint Presentation के लिए आपके लिए काफ़ी इफेक्टिव हो सकते हैं, क्योंकि Presentation बनाना है, सभी लोग अपना अपना Presentation अलग अलग तरीके से बनाते हैं। एक स्कूली स्टूडेंट बनाएगा तो वो कुछ अलग तरह से बनाएगा, एक स्कूल टीचर बनाएगा वो अलग तरह से बनाएगा, एक मीटिंग का कोई मैनेजर है वो अलग तरह से बनाएगा, जिसको अपनी मीटिंग का Presentation देना है वो अलग तरह से उसको डिज़ाइन करेगा। तो सबके लिए थीम अलग अलग सेट किए जा सकते हैं। आपको कौन सा थीम लेना है वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, उसमें भी चेंजेस वगैरह हम करना चाहें तो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो Like ज़रूर करिएगा, आपका एक Like हमको बहुत प्रोत्साहित करता है। आगे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।